आज हम बनाएंगे पर्मल और इसमें हम डालेंगे चनादार जिसे ये और भी स्वार्दिश लगेंगे जो की बच्चे बड़े सबको बहुत ही पसंद आएंगे आप एक बार इस तरीके से पर्मल की सब्जी को जरूर ट्राई करें मैंने लिया थे आदा किलो पर्मल अच्चे से वाश करने के बाद छीलने के बाद इसको हमने दो भागों में काट लिया है देखिए वैसे तो जिसके बीज है न कच्चे कच्चे हैं अगर आपके पास पक्केव में बीज है तो आप निकाल भी सकते हैं मैं बीजों समेत ही बना रही हूँ क्योंकि बहुत टेस्टी रखते हैं अब मैंने कुक कर ले लिया है गैस हॉन कर लेंगे उसको हम गर्म कर लेंगे जैसे गर्म होजाएगा दो चुटकी के करीब मैं इसमें हींग डाल रही हूं वं टीस्पून डा रही हूं जीरा और हाफ टी स्पून मैंने इसमें सौफ डाल दी है थोड़ा सा जीरे को फूलने देंगे मैंने दो प्याज लीती उनको बिल्कुल बारी काट लिया था वो डाल रही हूँ देखे आप चाहें तो प्याज को कद्दू कस करके भी डाल सकती है इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूगी दो सूखी लाल मिर्ची और प्याज को हमने अच्छे से भूल लेना है जो प्याज है सुनेरी हो जाए यह देखे प्याज हमारी सुनेरी हो गई है अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून लस्राद का पेस्ट थोड़ा सा चला देंगे मैंने दो टमाटर लियते उनको चोटा-चोटा काट लिया था आप वो डाल रही हूँ इसके साथ ही हम डालेंगे कुछ मसाले हाफ टीज्पून मैं इसमें लाली पौडर डाल रही हूँ नमक आप स्वादन सा डालें नमक डाल रही हूं और हमेशा की त्रहा मैं इस में लाद मिर्ची पौाउड़ डाल रही हूं उभी कम तीखी वाली आप चाअब तो दूसी वाली भी डाल सकते हैं और द्धनिया पौडर अच्छे से मसालों को हमने मिक्स करना है और टमाटर को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है मैंने लिती चनादाल मैंने आदा कपके करीब चनादाल लिती अच्छे से वाश करने के बार इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो दिया था अगर आपके बस टाइम कम है तो आप एक गंटा भी भीग हो सकते हैं लेकिन गरम पानी में यह बहुत अच्छे से फूल गई है इसका सारा पानी मैंने निकाल दिया है देखिए टमाटर भी काफी हद तक सॉफ्ट हो गए है चना दाल भी डाल देते हैं चना दाल डालने के ब परमल को भी हमने बहुत अच्छे से मिक्स करना है जो दाल और परमल बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं अब मैं इसमें डालूंगे पानी मैं इसमें एक कप के करीब पानी डाल रही हूं क्योंकि हमने दाल को भी अच्छे से पकाना है तब ही हमने इसमें पानी डाला है और दाल देंगे इसमें कुछ और चीजे जो इसके टेस को बढ़ाएंगी मैंने एक प्याज लेती उसे पतला लंबा काट लिया था और उसके न वाइट वाला बाग अटा देते न जम प्याज का तो बहुत अच्छे से खुल जाती है और हाफ टीस्पून मैं इसमें डारी हो गर इस तरीके से प्याज डालने से न इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है अब लगा देंगे कुकर का ढखकन तेज गैस पर दो विस्तर लगा देंगे कम गैस पर पांच मिन्ट तक पकाएंगे और कुकर को बिल्कुल ठंडा करके खोलेंगे देखे कुकर बिल्कुल ठंडा हो चुका है अब इसको हम चेक कर लेते हैं देखे वैसे तो देखने से यह आपको लग रहा होगा सब चीज़े बहुत अच्छे से पक चुकी हैं लेकिन हम सबसे पहले चनल दाल को चेक कर लेते हैं यह देखे बहुत अच्छे से गल चुकी आप एक बार चनाधार पर्मन की रेस्पी को जूरु ट्राइ करें जिसे आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं इसमें हमने ज्यादा ग्रिवी नहीं रखी है यह चपाती प्रॉंटे चावल सभी के साथ अच्छी लगेगी और कमेंट्स करके जूरु बताएं आपको किसी लगी धन्यवाद